So, Hello Everyone, So, This is C.S. Anidya Saraf, Your Friend, Mentor and Coach for Auditant Law So, कैसे हैं, आप उमीद कर रहा हूँ, क्या बढ़ियां हैं, एकदम प्रिपरेशन, एकदम जबदस्ट रही हैं, right? So, this video is going to act as a complete guidance for your Economic Laws Paper 6D So, if I talk about Economic Laws Paper 6D, it is indeed a very-very scoring subject, right? अपना Open Book examination है, बहुत ज़्यदा scoring subject है आप देखते हों कि hundreds of students के 70 plus आ रहे हैं, Sir, Economic Laws में आजकर मेरे खुद के मैं students की बात करूं, Sir, तो more than 10 students have got 80 plus in the last examination and more than 100 students have secured 70 plus in the previous examination and exemptions की तो मतलब बात ही ना करें, मतलब thousands of students होंगे across the country जिन लोगोंने exemptions अबिल करा है in Economic Laws Paper 6D तो this is a very very scoring subject and November 23 जो है ना, यह एक आखरी attempt है यार, कि तुम क्या कर सकते हो, Sir इस particular Economic Laws का benefit derive कर सकते हो, बहुत अच्छे marks ला सकते हो और अपना जो group है वो clear कर सकते हो, अपना जो degree है हासल कर सकते हो क्योंकि इस particular subject में तुमको 20 marks तर भी buffer मिल गया ना, तो तुमको help करेगा, कि बाकि subject में उतना काम आए तब भी चलेगा and this is going to help you out to clear your examination बट अगर यह subject इतना जादा scoring है यार, तो एक minimum efforts तो चाहिए ना, कोई जिस free में तो नहीं आता ना, हाथ में कोई तुमको थाली में जाकर तो खाना नहीं परोस देगा ना, भई, तो कुछ तो efforts अपने end से भी करना रहेगा if you want, यह बहुत अच्छे marks आ जाए यह चीज़ दिमाग से अटा दो sir, exemption आ गया, group clear नहीं वह, बाद में carry forward मिलेगा, नहीं मिलेगा, set of मिलेगा, नहीं मिलेगा, new flavors में वो चीज दिमाग से हटा दो, assume कर लो नहीं भी मिलेगा, assume कर लो नहीं मिलेगा, तब भी भाई तुम उस चीज को दिमाग से हटा दो, तुम यह सोचो कि अभी मेरे को कर 20 नमबर इसमें जाधा है ना, तो मेरे को group clear करने में help होगा, मेरा group clear हो जाएगा, हो सकता है, मैं both group दे लिए है, दो अलग-लग set of students के लिए है, and accordingly जो guidance भी होगा, सब दो set of students के लिए अलग-लग होगा, एक वो बच्चा जो group 1 के साथ, यानि both groups दे रहा है, group 1 के साथ economic loss के तयारी कर रहा है, तो both group दे रहा है, paper 4 के exam भी आप देने वाले हो, 6D के exam भी देने वाले हो, paper 4 के तयारी आप अर्छा से करे रहा हो, और दुसरा बच्चा जो सिफ और सिफ और सिफ second group की examination दे रहा है, तो उसका first group पहले ही clear हो गया है, उसका first group पहले ही clear हो गया है, and you know, now he just has to give the second group and November में सिफ और सिफ और सिफ वो group 2 दे रहा है, paper 4 से उसका भी कोई लेना देना नहीं है, फिला, clear? तो दो सेट ऑफ स्टूदेंट के लिए मैंने क्या कर दिया सर्य disparate रिस्ट डिसकशन डिवाय Today तो सबसे पहले सरं वह बच्चे सबसे पहले सर वह बंग्रुप से 2 वह च्रुप में भोद रृट वंबर में गूरुप वन की त्यारी आपने अल्रेड कर रखीई या फिर वो बच्चे जिनका अभी अभी ग्रूप 1 क्लियर ही वा था में में और ग्रूप 1 का प्रिपरेशन मतलब अभी भी आपको याद है पेपर 4 स्पेशली आपको अभी भी याद है ठीक है तो इन बारे सेनारियो उच याद रखिए का आपके लिए सिर्ड चारब्टर बच जाता है कि एक बेनामी आप बच जाता है एक गणर बच जाता है याद धर फासी बच जाता है वो ओर अबच जो टीन अच एक эпमा अक्ट कि आब जीए क्योंकि आप बोद ग्रूप से रहे हैं या क्र अब्स जृटे से रहे हैं Jeed रेहरा 4 गंटे उसके उपर का चाप्टर नहीं है, तो बेनामी इसके अलावा जब आप 2nd revision करेंगे तो मान लिजिए 4 hours का 1 & 5 hours लगना चाहिए तो 1st revision में आप गंटे लगने चाहिए और 2nd revision में आप गंटे लगने चाहिए इससे साथा समय नहीं लगना चाहिए वो 3 chapters विलाल मैं exclude कर रहा हूं क्योंकि paper 4 आप साथ में दे रहे हो तो paper 4 के अंदर आपने वो 3 chapters अच्छे से करे हैं तो दुबारा से उन 3 chapters को pick up करने की यहां पर ज़रूरत नहीं है Already you have prepared those 3 chapters there ठीक है ना? Already you have prepared those 3 chapters there अब देखना सर हमारे जो examination ना सर एक open book examination है तो बच्चों को लगता है काफी वार की है और books तो आपने लेके जाही सकते हैं तो books तो आपने लेके जाही सकते हैं तो सर बीट करके चले जाते हैं तो books आपने refer कर लेंगे लेकिन उससे काम नहीं चलता है याद अथना examination का pattern है ना सर तो maximum चीज़ आपको इस paper में भी याद रहने चाहिए जादा तरह MCQs वगएर ऐसा होना चाहिए कि आप यूहीं टिक कर भाओ without referring the book और जहां आप book refer कर रहे हो वहाँ भी book के साथ और index के साथ इतना गहरा दोस्ती होना चाहिए इतना गहरा comfort level होना चाहिए कि आप फटा फट जाकर क्या कर सको trace कर सको वह topic book में किधर है and accordingly क्या कर सको सर उस जिसको identify कर सको this is something that should be done तो यह जिस दिमाग से अटा देना यार open book examination अपने को से free it करना है नहीं at least आपको na maximum चीज़े कोशिश कर नहीं है कि exam के लिए important है relevant आपको चीज़े याद भी रखनी है समझनी भी है याद भी रखनी है that is also something you have to do कि at least MCQs वगएरा most of them आप क्या कर सको सर आप इसली टिक कर सको without referring the main book आप बहुत टापिक्स अठार गंटे में नहीं हो पार है बहुत टाइम लग रहा है तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं है बिल्कुल self-study कीजिए self-study is the best study at this point of time but अगर इसके ज़्यादा समय लग रहा है तो इन दाप सिच्वेशन आप क्या कर लीजे classes ले लीजे अब classes में भी आपको लगता है इन topics में ज़्यादा duration लग रहा है इसके यह 4 chapters covered होंगे और फेस होगा मातर 15 सो रुपए तो इकनॉमिक लॉस mini course विद 3 months validity 1.8 views जिसके अंदर सिफ यह 4 chapters covered होंगे और आपको 15 सो रुपए में course मिल जाएगा विद ए-books तो और बाकी assistance के लिए रिविशनेरी वीडियो वगर अबलेबल है और आपको लगता सर self-study हो पारी है तो उससे अचा कुछ नहीं है मैं आपको बता रहा हूँ self-study is the best form of study आप अराम से self-study कीजिए guidance के लिए आपन बैठे है तो यह 4 chapters कीजिए सर उसके बद questions practice करना start कर दीजिए questions के लिए मैं suggest करूँगा सर जिते भी institute के questions सारे लगा लिजिए अगर आपने मेरा question bank purchase कर रखा है तो मेरे question bank के questions लगा लिजिए और time के किल्लत है तो सिब case study digest के questions लगा लिजिए FEMA के amendments अदक से refer कर लिजिए सर पिछली बार बहुत सर amendments आया है इस बार आपके exam के लिए important रहेगा पिछले बार बहुत सर amendments आया था अब सर अगर आपने group 1 refer नहीं कर रखा है आप group 1 साथ में नहीं दे रहे हो law के साथ paper 4 के साथ इसवत अपका कोई नाता नहीं है आप भूल चुके हो चीज़ों की तब इन that situation में आपका advice करूंगा भईया पूरे economic class paper 6G का एक exam oriented course तुम ले ही लो देखो अगर paper 1 के साथ तुम economic class paper 6G दे रहे हो class लेना है नहीं लेना है तुम्हारे उपर है बिल्गुल तुम्हारे उपर choice है क्योंकि तीन major chapters तुम classes में cover कर रहे हो बाकि बसता सिर्फ 4 chapters उन 4 chapters को उपर तुमको call लेना है लेकिन अगर paper 4 के साथ तुम्हारे इस वक्त कोई रिष्टा नाता नहीं है तो मैं advise करूंगा भई ए exam oriented course ले ही लो खुद से करना बहुत difficult हो जाएगा time जाधा लग जाएगा आपको properly पता नीच लेगा क्या relevant है क्या नहीं है तो एक exam oriented course ले लीजिए 60 hours में economic loss paper 60 आपको उससे cover हो जाएगा फिर 30 घंटा खुद का revision के लिए मान दीजिए 60 घंटा classes देखने में लगा 30 घंटा खुद का जो division का समय है वो लगा और उसके बाद questions को आपको practice करने है जिसमें आपको माल दीजिए 30 घंटा लगेंगे तो टोटल मिला कि आपको 120 घंटा लगेगा अब सर आप 120 घंटे भी नहीं दे सकते हो यार एक ग्रूप दे रहे हो तो 120 घंटे भी नहीं दे सकते हो तो यार प्लीज then stop complaining कि मेरे को अच्छे marks नहीं मिल रहे you have to give, you have to revise अगर तुमको लगरा self-study से भी 60 घंटे में हो जाएगा तो self-study कर लो लगरा self-study से उतना समय में नहीं हो पाएगा तो exam-oriented course ले लिजिए ठीक है फिर one time revision करना sir आपने 30 hours में one time revision के लिए अगर आपने classes refer करी है सर तो classes में मैंने हर एक चीज मांक कर आया है कौन से चीज़े जाद relevant है कौन से चीज़े अच्छे से पढ़नी है कौन से चीज़े रीट करके आगे निकल जानी है तो accordingly आपने उन techniques को यूज करना है आपको साथ में summary notes भी प्रवाइट किया गया है सर जिसके माध्यम साथ पटफट चीज़ों को revise कर सकते हो और फिर अगेन आपको practice करनी है questions और क्या करना है 10 घंट extra लगाना है full test अब जो भी बच्चा अब जो भी बच्चा चाहे मुझसे classes ले रहे नहीं ले रहे कोचिंग किसी भी ले रहे नहीं ले रहे सेल स्टेडी कर रहे जो भी है तो भाई कुछ important sources आपको refer करना चाहिए paper for six day paper six के लिए paper six के लिए institute का study material इसको तेक्दम भगवत की तरह मान दो यार कि institute study material है आपके लिए बहुत जादे amendments अलग से कर लेना कोई करना है 30% चीज़े जिसको आपको read करके आगे निकलना है तो classes के अंदर मैं आपको mark कराता हूँ कि 70-30 क्या है उसके बाद सर आपने comprehensive master index refer करना ज़रूरी है क्योंकि exam में index आपके लिए important होने वाला है क्योंकि open book examination है और उस index के साथ familiarity आपने आजसे ही बनानी है ठीक है उस index के साथ आपने familiarity आजसे ही बनानी है एक चीज़ आपको inform कर दो सर कि भाई आप मेरे student हो नहीं हो मुझसे classes ली है नहीं ली है हर एक बच्चे के लिए पुरे देश में comprehensive master index हमारा summary notes हमारा economic class paper 6D का available है free of cost at www.appnamender.com जाइए अभी के भी डाउनलोड कर लीजे और finally sir अपने questions प्रक्टिस करना है जितना उसे के उतना questions प्रक्टिस करना है अगर ज्यादा time ना मिले sir तो at least case study digest के questions प्रक्टिस करने है इतना तो करना ही है ठीक है ना इतना तो करना ही है तो these are the various sources that you need to wrap these are the various sources sir that you need to wrap मेरी तरफ से कुछ resources जो आपको मिलता है sir free of cost मिलता है अपना mentor.com में मिलता है master index summary notes case study digest ये कुछ useful resources है ये कुछ utility वाले resources है जो मेरी तरफ सापको free of cost मिलता है for your exams आपने चाहिए उसे classes ली हो नहीं ली हो ये resources को ज़रूर यूज किजिए sir अपने preparations के लिए और एक ही जिस बोलना चाहूँगा आपको कि ये जो paper 6D है ना बहुत जादा scoring subject है बहुत जादा scoring subject है इसको एक संजीवनी बूटी की तरह use करो अपने exams में इसको बिल्कुल ignore ना करो classes लेना है नहीं लेना है वो लग चीज है चाहे still study करनी है लेकिन इमानदरी से time दो वक्त दो थोड़ा बहुत वक्त दो इस particular subject को थोड़ा सा time दो test जरूर दो that is very very important test जरूर दो that is very very important test कहां से देना है sir तो test देने के लिए आपके मर्जी है यार any particular platform you can choose हमारा खुद का जो platform है www.appnamented.com उसके reliability के लिए मैं आपको vouch for कर सकता हूं that it is one of the most reliable platform for conducting test series across the country तब हमारे platform से भी test दे सकते हैं और उसके बाद sir question जरूर practice कीजिए कहां से करेंगे sir case study digest से करेंगे और आपको ये भी clarity होनी चाहिए sir कि exam hall में कौन-कौन साथ sources लेके जाएंगे तो ICI का SM आपको लेके जाना है sir आपको ICI का SM लेके जाना है आपने question bank जो है वो भी आपको लेके जाना है अगर आपने question bank से questions के practice करी है जो भी amendment sheet है sir वो आपको लेके जाना है इस बार तो कोई amendments नहीं है November examination के लिए तो पिछले बार वाल amendment sheet जो है आपको साथ में लेके जाना है ठीक है ना तो these are some of the sources that you need to tag along with you in the examination hall and yes master index तो master index सबसे important दा sir आपको लेके जाना है और जहाँ-जहाँ जरुवत पर है sir master index में आपको अभी से चीज़े mark कर लेनी है कि कौन कौन से चीज़े ऐसी है sir कि आपको लगता है कि master index को रैपर करने की मुझे जरुवत पर सकती है so all the very best all the very best यार बिल्कुल शिद्दत के साथ महनत करो करो बिल्कुल शिद्दत के साथ त्यारी करो I can tell you one thing कि यार ये जो subject है ना सबसे जादा scoring सबसे जादा scoring 80 प्लस भी आ जाएगा ना इस particular subject में कोई बढ़ी बात नहीं है अगर आपने क्या कर लिए sir थोड़ा सा efforts जाल लिए थोड़ इसे महनत कर लिए थोड़ इसे शिद्दत के साथ प्रिपरेशन कर लिए तो 80 प्लस भी आ जाएगा ना सर कोई बढ़ा बात नहीं है इस particular subject के अंदर so just hope for the best go for 80 प्लस हो सकता ये particular subject जो है आपके destiny बदल दे और आप exams clear कर लो because of this very subject